इस रेमेडी को इससे पहले किसी भी यूट्यूबर ने आपको नहीं बताया होगा, ना ही आपको किसी और यूट्यूब चैनल पर ये रेमेडी मिलेगी। आपका कितना भी पुराना कब्ज़ हो यानी सीवियर constipation भी इस रेमेडी से दूर हो जाएगा, आपको 100% फ़ायदा मिलेगा। अगर ना मिले तो आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना। तो जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। हाय दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरी चैनल टिप्स एंड ट्रिक्स में। मैं हूं पूजा और आज मैं शेयर करने वाली हूं constipation यानी कब्ज़ के लिए होम रेमेडी। तो कब्ज़ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये ना सिर्फ हमें फिजिकली अफेक्ट करता है बल्कि ये हमें मेंटली भी अफेक्ट करता है और पेट ना साफ़ होने की वजह से हमें बहुत सारी बीमारियां भी हो सकती हैं। ये कोई बीमारी नहीं है बल्कि एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, यानी आप बहुत ज़्यादा जंक फूड खाते हैं, पिज़्ज़ा, बर्गर, चिप्स वगैरह, और आप पानी बहुत ही कम पीते हैं तो इससे भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप ऑफिस जाते हैं और आपको वहाँ पूरा दिन बैठना पड़ता है, इसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। ये रेमेडी 100% आयुर्वेदिक है क्योंकि हमने इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स बहुत ही नेचुरल यूज़ किए हैं। आपको इस रेमेडी को दो चम्मच डेली रात को पीना है, ये बहुत ही इजीली बन जाती है।
तो जो भी
इंग्रेडिएंट्स मैं आज बताने वाली हूँ वो आपको किसी भी पंसारी की शॉप पे मिल जाएंगे और क्वांटिटी वाइज ही आपको इसमें डालना है। तो सबसे पहले हमें लेना है दो नग अंजीर, यानी हमें लेना है फिग। उसके बाद हम इसमें डालेंगे छः ग्राम सौंफ। तो सौंफ जो मोटी वाली होती है आपको वही यूज़ करना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे छः ग्राम छोटी वाली काली हरड़। उसके बाद हमें इसमें डालना है छः ग्राम निसोत, ये आपको पंसारी के यहाँ मिल जाएगा। इन दोनों चीज़ों को आपको ग्राइंडर में हल्का सा इसको ग्राइंड कर लेना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन ग्राम गुड़। तो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसा पहले भी मैंने बोला है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे 25 ग्राम मिश्री। तो आपको इस स्टोन फॉर्म में जो मिश्री आती है आपको यही वाली मिश्री इसमें डालनी है। दवाई के लिए हम यही वाली मिश्री यूज़ करते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे बनस्पा। तो आपको इसे तीन ग्राम लेना है। ये बनस्पा क्या होता है आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा ये। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दस ग्राम सनाई पत्र। इसके नाम थोड़ा सा वियर्ड है बट ये सारी चीज़ें आपको पंसारी के यहाँ इजीली मिल जाएंगी। उसके बाद हम इसमें डालेंगे छः ग्राम गुलाब की पत्तियाँ। तो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आपको छः ग्राम ही डालना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दस ग्राम इंद्रायण की जड़। तो ये भी आपको पंसारी के यहाँ इजीली मिल जाएगा।
उसके बाद हम इसमें डालेंगे पूरे मिक्सचर में एक ग्लास पानी, यानी आपको लेना है 400 ml पानी। तो ये बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है कि आपको इसमें जो पानी यूज़ करना है वो 400 ml ही हो और इसे अच्छे से पकाना है धीमी आंच पर, और इसे तब तक पकाना है जब तक आपका पानी 100 ml ना बचे, तब तक आप इसे अच्छे से पकाइए। और जब इसमें 100 ml पानी बचे तो आपको इसे उतार लेना है। तो अब हमारी मेडिसिन पूरी बनकर तैयार हो चुकी है, इसमें पानी बहुत ही कम बचा है। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद आपको इसे ढक कर रख देना है पाँच मिनट के लिए, ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। अब इन सारी चीज़ों को आपको बहुत ही केयरफुली छान लेना है। तो अब हमारा ये पूरा मेडिसिन बनकर तैयार हो चुका है और आप देख सकते हैं कि एक ग्लास मैंने इस ग्लास को पूरा भर कर इसमें पानी डाला था और अब इसमें पानी बिल्कुल इतना सा बचा है। तो ये क्वांटिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका पूरा पानी 400 ग्राम पानी आपने यूज़ किया था और 100 ग्राम पानी ही बचना चाहिए। तो इसके साथ आपको ध्यान देना है कि आपको डेली थोड़ा सा वर्कआउट करना है। अगर आप चाहें तो योगा भी कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, बट आपको आधे घंटे कम से कम करना है। और हेल्दी मील्स खानी है, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और खूब सारा पानी भी आपको पीना है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आप सबको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक और सबके साथ शेयर भी कर दीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then bye bye, take care.